बढ़ते खबरों में आगे और खबर दिल्ली से। आज लोकसभा सत्र का 5वां दिन और दोनों सदनों में आज से राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा होगी। तो लोकसभा में अनुराग ठाकुर चर्चा की शुरुआत करेंगे, राज्यसभा में सुधांशु त्रिवेदी चर्चा की शुरुआत करेंगे। 2 जुलाई को लोकसभा में चर्चा का जवाब देंगे प्रधानमंत्री narendra modi और 3 जुलाई को राज्यसभा में चर्चा का जवाब देंगे पीएम narendra modi। तो देखिए, अगर द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण की बात करें तो द्रौपदी मुर्मू ने गलत सूचनाओं से सचेत रहने को कहा, पेपर लीक के दोषी बख्शे नहीं जाएंगे राष्ट्रपति ने कहा और 55 मिनट के करीब चला राष्ट्रपति का ये अभिभाषण।
देखिए, राष्ट्रपति ने कल अभिभाषण दिया, उसके ऊपर चर्चा फिलहाल की जाएगी। इस बीच राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा के लिए समय भी तय कर दिया गया है। लोकसभा में चर्चा के लिए 21 घंटे का समय तय किया गया है। इस बीच भारतीय जनता पार्टी को 8 घंटे का समय निर्धारित हुआ है। प्रधानमंत्री narendra modi लोकसभा में 2 जुलाई को बोलते हुए नजर आएंगे, वहीं PM modi राज्यसभा में 3 जुलाई को बोलेंगे। तो राष्ट्रपति का संबोधन कल रहा, 18वीं लोकसभा के सत्र को संबोधित उनके द्वारा किया गया और इस बीच मुर्मू ने कई सारी महत्वपूर्ण बातें की। फिलहाल उनके अभिभाषण के ऊपर चर्चा की जाएगी। पीएम narendra modi 2 जुलाई को, राज्यसभा में 3 जुलाई को बोलते हुए नजर आएंगे। 8 घंटे का समय भारतीय जनता पार्टी के लिए निर्धारित हुआ है। ऐसे में अगर अभिभाषण की बात करें कि क्या कुछ खास राष्ट्रपति के द्वारा कहा गया, तो महत्वपूर्ण बात यह कि उन्होंने भी 4 जातियों को एक बार फिर से जिक्र किया, विकसित भारत का उनके द्वारा जिक्र किया गया और भी तमाम बातें जिनका उन्होंने जिक्र किया। 2024 के चुनाव की चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है। राष्ट्रपति ने कहा भारत के लोगों ने लगातार तीसरी बार स्थिर और स्पष्ट बहुमत की सरकार बनाई है। राष्ट्रपति ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के दौरान कई मुद्दों पर दुनिया को एकजुट किया। ये भी कहा कि भारत की भूमिका कितनी अहम रही। इसके साथ साथ में वो जलवायु परिवर्तन, खाद्य सुरक्षा के मुद्दों को भी उजागर करती हुई नजर आई। फिलहाल 2 जुलाई को प्रधानमंत्री narendra modi लोकसभा में बोलेंगे, 3 जुलाई को राज्यसभा में बोलेंगे। 8 घंटे bjp के लिए समय निर्धारित हो गया है।
तो आठ घंटे का समय भारतीय जनता पार्टी के लिए निर्धारित किया गया है। इसी के साथ पल पल की अपडेट।